ਘਰ ਇੱਕ ਐਸੀ ਥਾਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਹਰ ਕੋਈ ਆਪਣੀ ਨਿੱਜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਸੁਨਹਿਰੀ ਪਲ ਯਾਦ ਰੱਖਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਪਿਆਰ ਭਰਿਆ ਜੀਵਨ ਬਤੀਤ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਤਾਂ ਹੀ ਪੂਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਦ ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ ਨੂੰ ਸਜੇ ਹੋਏ ਘਰ 'ਚ ਬਦਲਿਆ ਜਾਵੇ। ਨਵੇਂ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਫਰੇਮਿੰਗ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਫਿਨਿਸ਼ਿੰਗ ਤੱਕ, ਡਰੇਪਰੀ, ਪੇਂਟਿੰਗਸ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਡੈਕੋਰੇਸ਼ਨ ਅਸੈਸਰੀਜ਼ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਐਸਕੇ ਹੋਮ ਡਿਜ਼ਾਈਨਸ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਆਪਣੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਦੇ ਘਰ ਨੂੰ ਹਕੀਕਤ 'ਚ ਬਦਲ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਕੰਟੈਕਟ ਕਰੋ ਸੰਦੀਪ ਕੌਰ 6048259295।
ਸੋ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਹਾਰਦਿਕ ਸਵਾਗਤ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਹਰ ਸੋਮਵਾਰ ਦੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ Bhagavad Gita ਦੀ ਜੋ ਐਕਸਪਲੇਨੇਸ਼ਨ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੁੰਨੇ ਆ, ਉਸ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਾਥ ਦਿੰਦੇ ਨੇ Rajni Sharma ਜੀ। ਆਓ ਉਸੇ ਸਿਲਸਿਲੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁੜ ਤੋਂ ਜੋੜਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਗੇ ਚੈਪਟਰ 5 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਯੱਗਿਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਸੀ ਉਹ ਕੀ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਚੈਪਟਰ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਫੋਕਸ ਕਰਕੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਜੋ ਉਪਦੇਸ਼ ਹੈ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਆਓ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ Rajni Sharma ਜੀ ਦਾ। ਜੀ ਹਾਂ ਜੀ, welcome to the program.
Thank you.
So आज जो आपने हमें बताना है कि चैप्टर फिफ्थ में, जैसे पिछली बार भी हमने थोड़ा सा टच किया था, किस चीज़ के ऊपर फोकस किया गया इस चैप्टर के अंदर?
जी। देखिए, हमने अ, अध्याय तीसरे में कर्म योग की बात की और फिर ज्ञान कर्म संन्यास की बात की।
जी।
ये कर्म संन्यास योग है।
हम्म। राइट।
तो भगवान ने पिछली बार बताया था अर्जुन को कि किस तरह से कर्मों को अकर्म बनाते हुए जब हम क-, चलते हैं तो वो कर्म संन्यास हो जाता है।
जी। राइट।
तो निष्काम कर्म कर्म योग और फिर कर्मों को अकर्म बनाते हुए कर्म संन्यास योग।
हम्म।
तो जिस वक्त अर्जुन ने ये बात सुनी भगवान की, तो वो जानना चाहते हैं भगवान से कि आप कर्मयोग की भी प्रशंसा कर रहे हैं और कर्म संन्यास योग की महत्ता को बता रहे हैं, तो आप दोनों में से मुझे निश्चित करके बताइए कि कौन सा मेरे लिए श्रेष्ठ है।
जी। हम्म। जी। राइट। एंड आई थिंक कि ये जो पॉइंट था कर्म अकर्म का, ये शायद एक फोकस है बहुत बड़ा इसका, आ, अपने जीवन में भी अगर हम देखते हैं तो इसका बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है।
जी। जी।
राइट।
जी। तो वो भगवान से जानना चाह रहे हैं कि ठीक है, हो सकता है एक से ज़्यादा मार्ग हों, पर इस वक्त जो मेरे लिए श्रेष्ठ है वो मुझे निश्चय करके बताएं।
जी। हम्म।
तो भगवान ने वहाँ पर कहा कि जो तत्वज्ञानी हैं वो दोनों मार्गों को एक ही मानते हैं।
जी।
क्यों एक मानते हैं? क्योंकि जो उनका परिणाम है, जो रिजल्ट है उनका, वो है आत्मज्ञान और परमात्मा की प्राप्ति।
जी।
लेकिन अगर आप फिर भी जानना चाहते हैं कि आपके लिए श्रेष्ठ कौन सा है, तो मैं ये कहूँगा कि कर्म योग श्रेष्ठ है तुम्हारे लिए।
जी।
क्योंकि कर्तव्य बुद्धि से सम और समत्व बुद्धि से कर्मों को करते हुए तुम अपने कल्याण को प्राप्त होगे, ऐसा कहा।
जी। हम्म, तो जैसे अभी भी दुविधा थी और वो अभी भी चाह रहे थे कोई गाइडेंस, सो क्या इस चैप्टर में कोई, जैसे आपने बात की कि वो बता रहे हैं और साथ में दोनों रास्ते भी बताई जा रहे हैं, सो एक तरह का अभी वो दुविधा जो है अभी निकल नहीं रही, अभी कितना और अध्यायों में अभी हम देखेंगे कि ये दुविधा अभी रहती है।
जी। जी। जब तक कि अर्जुन के मन में ये निश्चय नहीं हो जाता, एक्चुअली वो क्या कर रहे हैं अभी तक अपनी बुद्धि से सोच रहे हैं।
हम्म, जी। राइट।
हालांकि भगवान को उन्होंने शुरू में ही कहा कि मैं आपकी शरण में हूँ, पर वो जानना चाहते हैं, अपने कंफ्यूजन्स क्लियर करना चाहते हैं।
जी। राइट।
उन्होंने सरेंडर किया भी है, पर अभी उनकी बुद्धि बीच में आ रही है।
हम्म। अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि हमारे जीवन में भी हम देखते हैं कि हम समर्पित तो कह देते हैं हम भगवान को हो गए हैं, जिस भी धर्म में हमारा विश्वास होता है, लेकिन हमारी जो बुद्धि है वो बार बार आके हमें चोट देती है कि नहीं ये शायद ठीक हो, वो शायद ठीक हो।
<laughs> जी। जी।
राइट।
तो जब तक उनकी वो बुद्धि के जो प्रश्न हैं वो शांत नहीं हो जाते, और भगवान चाहते भी नहीं, क्योंकि जब तक कंफ्यूजन पूरे क्लियर नहीं होंगे, मन जो है वो निश्चयात्मक बुद्धि नहीं होगी, तब तक फिर वो अर्जुन जो हैं वो उनको यही लगता रहेगा अंदर कि करना चाहिए था या नहीं करना चाहिए था।
जी। हम्म। जी। नहीं करना चाहिए।
तो भगवान उनको इस स्थिति से उबारना चाहते हैं।
राइट। जी।
तो इसलिए उन्होंने ये उनको निश्चय करके कहा कि आप जो है निष्काम कर्म योग उसको उस रास्ते पे चलिए, आपके लिए वो श्रेष्ठ मार्ग है।
हम्म। राइट। हम्म।
इसके बाद भगवान ने थोड़ी सी बात यहाँ ज्ञान की भी कही, ज्ञान योग की, कि हमने देखा दूसरे अध्याय में उन्होंने ज्ञान योग किया था, फिर कर्म योग किया, चौथे अध्याय में ज्ञान कर्म संन्यास किया।
जी।
तो अब कर्म की बात कही तो थोड़ी सी ज्ञान की भी उन्होंने ये बात कही कि जो ज्ञानी है वो ये जानता है कि इस शरीर की होने वाली सारी क्रियाएं, चाहे वो मन की हो, बुद्धि की हो या शरीर इटसेल्फ की हो, वो सभी क्रियाएं अपने आप हो रही हैं।
हम्म। जी। हम्म।
कि जैसे हमने पिछली बार भी बात की कि हृदय धड़कता है, श्वास चलता है, पाचन क्रिया होती है, नाना प्रकार की क्रियाएं शरीर में हो रही हैं।
जी।
तो भगवान जो ज्ञान योग का साधक है वो जानता है कि ये सभी क्रियाएं मेरे शरीर में अपने आप हो रही हैं।
हम्म।
ये सोचकर, ये जानकर वो इस शरीर में मज़े से रहता है।
जी।
भगवान ने कहा कि नवद्वारपुरी, ये शब्द यूज़ किया, इसको कहते हैं city of nine gates.
हम्म। जी। Okay.
तो सिटी ऑफ नाइन गेट्स में वो मज़े से रहता है ये सोच के कि सब कुछ जो है वो अपने आप चल रहा है, प्रकृति चला रही है।
जी। हम्म।
तो यहाँ पर उन्होंने थोड़ी सी ये ज्ञान की बात भी कही।
राइट एंड अब अब अगेन वही बात चल रही है कि जहाँ ज्ञान की भी बात चल रही है, संन्यास की भी थोड़ी सी बात चल रही है, कर्म की भी बात चल रही है, सो काफ़ी सारा इस समय अगेन वही कन्फ्यूजन की जो मैंने बात की कि एक आम व्यक्ति के लिए भी ये समझना, ये हर एक चीज़ जो उस समय चल रही है, एक वो जो अर्जुन के मन में था वो आज हमारे जीवन में भी झलकता है कि चाहे हमें मालूम है कि ये जीवन जो है भगवान का दिया हुआ है, everything is working according to his direction, लेकिन फिर भी हम समझ नहीं सकते कि जीवन का मकसद क्या है।
जी। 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 हाँ जी, हाँ जी।
और उस समय क्योंकि मकसद जंग में खड़े हुए मैदान में अभी अर्जुन को पता नहीं चल रहा कि क्या करना है, तो अब आगे क्या ज्ञान से आगे भी कोई बात करते हैं?
जी। एक्चुअली जो पांचवें अध्याय के अंत में जाके भगवान ने अब ध्यान योग शुरू करना है, तो कुछ बातें वो उसके बारे में जो ग्राउंड तैयार करेंगे वो भी इस अध्याय में उन्होंने किया है।
ओके। जी।
लेकिन उससे पहले भगवान ने कुछ चीज़ें यहाँ पर बहुत क्लियर कही अर्जुन को, क्योंकि कर्म की बात हो रही है।
हम्म।
तो उन्होंने कहा कि देखो अर्जुन, कर्म, कर्ता, कर्म और कर्म फल संयोग, इन तीनों से मेरा कुछ लेना देना नहीं है।
हम्म। ओके।
इसका अर्थ क्या हुआ? मान लीजिए कि आप किसी व्यक्ति ने ऐसा सोचा कि मैं कोई बिजनेस शुरू करूं, ऐसा उसने अपने मन में सोचा, वो करता है, बिजनेस इटसेल्फ is कर्म, और फिर उसका जो परिणाम है कर्म फल, वो लाभ या हानि, या बिजनेस बहुत चला या डूबा।
हम्म। जी। हम्म। जी। जी।
तो भगवान ने कहा इन ती, तीनों चीज़ों से मुझे कोई लेना नहीं, क्योंकि मैं इससे अलग हूँ।
हम्म।
इसके अलावा उन्होंने एक बात बहुत क्लियर करके कही कि किसी के भी पाप और पुण्य मैं दोनों ही नहीं लेता हूं, क्योंकि पाप और पुण्य फिर से कर्म फल संयोग हैं और मैं वो नहीं लेता हूं।
हम्म। जी। जी।
इस बात को उन्होंने, इस बात को हम इस तरीके से भी समझ सकते हैं कि जो जितने भी कर्म हैं वो हम शरीर से, मन से, बुद्धि से करते हैं और आत्मा इनसे परे है।
जी।
और भगवान परमात्मा हैं या उस आत्मिक लेवल पे खड़े हैं, तो उन चीज़ों का प्रभाव वहाँ नहीं होता है।
ठीक।
तो अगर मनुष्य पाप कर्म करता है तो उसके फलस्वरूप उसको दुख मिलता है, और सत्कर्म करता है तो उसको पुण्य मिलता है जिसका फल सुख होता है।
हम्म। जी।
तो भगवान ने कहा ये सुख और दुख ये दोनों ही मन के हिस्से हैं, बुद्धि के हिस्से हैं, तो मेरा इनसे
कुछ लेना देना नहीं है।
लेना देना नहीं।
ठीक।
तो ये बात भगवान ने कही।
जी।
अब आगे वो ध्यान योग की बात अर्जुन को बताएंगे।
हम्म।
तो जब ध्यान योग की बात भगवान करेंगे तो ध्यान, अब देखिए ज्ञान योग भी उन्होंने अर्जुन को ऐसे ही बता दिया सीधा साधारण, और हम सब भी समझ लेते हैं।
हम्म। जी।
कर्म योग की बात कही तो वो भी हमारी डे टू डे लाइफ की बात है, या निष्काम कर्म की बात है, या कर्मों को अकर्म बनाने की बात है, हम ये आराम से समझ लेते हैं।
हम्म। जी।
लेकिन जब बात आती है ध्यान योग की, तो उसके लिए थोड़े प्री रिक्विजिट्स चाहिए।
हम्म। ओके।
आप देखें कि मान लीजिए किसी आ, किसी बड़ी कंपनी में एक पोजीशन निकलती है मैनेजर की या डायरेक्टर की, तो उसमें जब वो पोस्ट करते हैं पोजीशन तो बताते हैं कि हमें इसके लिए एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट्स हैं कि इस तरह का एक्सपीरियंस चाहिए और हमें जो है वो इस तरह का उसके लिए एजुकेशन चाहिए, तो फिर आप क्वालिफिकेशन होते हैं, फिर क्वालिफाइड हैं आप उसके लिए।
हम्म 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 ठीक, क्वालिफिकेशंस, ठीक है। हम्म हम्म जी।
तो भगवान आगे ध्यान योग की बात करते हैं, तो ध्यान योग के लिए थोड़े प्री रिक्विजिट्स चाहिए जिनकी चर्चा उन्होंने इस अध्याय में भी की।
जी। ओके। हम्म
उन्होंने कहा अर्जुन से कि अर्जुन देखो, जो इंद्रिय और विषयों के संयोग हैं, हरप्रीत जी आपने एक रोज़ बात कही थी पिछले किसी उसमें कि सेंशुअल प्लेजर्स में लोग ज़्यादा हैं।
जी। हम्म
तो भगवान ने यहाँ पर अर्जुन को ये बात कही कि जितने भी सेंशुअल प्लेजर्स हैं जो हम इंद्रिय और विषय के संयोग से भोगते हैं, वो सारे दुख देने वाले हैं और टेम्परेरी नेचर के हैं।
हम्म जी। हम्म ठीक।
वो टेम्परेरी हैं और वो दुख देने वाले हैं, तो इसलिए जो ज्ञानी लोग हैं वो उनमें नहीं पड़ते, उनमें नहीं रमते।
ठीक।
लेकिन हम आमतौर पर ऐसा देखेंगे कि भगवान कह रहे हैं कि वो सब दुख देने वाले हैं, लेकिन ऐसा तो नहीं लगता, कभी-कभी वो भोगते हुए तो उनको बड़ा सुख महसूस होता है।
जी।
तो ऐसा भी नहीं कि उनमें बिल्कुल भी सुख नहीं है, अगर बिल्कुल भी सुख नहीं होता तो कोई मनुष्य नहीं जाता।
राइट। जाता ही नहीं उस तरफ या
लेकिन उन्होंने ये कहा वो सुख क्षणिक है, बहुत टेम्परेरी है, स्टार्ट है और उसका एंड है।
हाँ, टेम्पररी है। हम्म राइट।
और इसके अलावा जिस वक्त हम वो सुख भोगते हैं, और शास्त्रों में बहुत खूबसूरत एग्जाम्पल देते हैं कि जैसे एक पतंगा है वो दिए की लौ पे अट्रैक्ट होके उस तरफ जाता है और फिर वो खुद को अपना विनाश कर लेता है।
हम्म जी। हम्म जी।
तो इसी तरह से ये जो विषय और इंद्रियों के संयोग से होने वाले भोग हैं, चाहे ऐश्वर्य है, विलासिता है, स्त्री संग, ये सारी बातें, तो ये जो भोग हैं ये मनुष्य की आयु को सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट, क्योंकि हमारे पास केवल आयु है।
राइट। राइट। हम्म बिल्कुल जी, और इसका जो इम्पैक्ट पड़ता है इसके बारे में विस्तार में मैं बात करना चाहूँगा। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, क्योंकि बाणी में भी जैसे आपने पतंगे की बात की, ऐसे हाथी का भी आता है कि कितना बड़ा कितना बलवान है, लेकिन सिर्फ उसका जो एक समय के लिए जब एकदम वो फंस जाता है काम में तो उसकी वजह से वो ख़त्म हो जाता है, और एक छोटा सा आदमी जो है उसको फिर जीवन भर जो है आगे चलाता है।
जी।
इसके बारे में और बात करते हैं इस ब्रेक के बाद।
जी।